मा की दुआ बुरा वक्त तो क्या नसीब भी बदल देती है गुरू मारुक्मनी जी से निशुल्क मिले हर गुरु वार जनता दरबार अधिक जानकारी के लिए दिये गए नंबरों पर संपर्ख करे या आकर मिले 16 बटा 24 इस्ट पटेल लगर नई दिल्ली में दूसरों का अच्छा करने पर भी क्यों मिलती है आपको बुराई बदनावी और धोका जैशनी दे मेरे प्यारे बच्चों आज आपकी गुरू मा आपको कुछ ऐसी विशेश बाते बताने आई है जिसे जानने के बाद कोई आपको धोका नहीं दे सकेगा और आपके दुख की जो कारून बिन्दू है वो ही समाथ हो जाएगी क्योंकि जब ही मेरे बच्चों को तकलीफ होती है वो दुख में होते हैं प्यारा में होते हैं तो मा को सबसे जादा तकलीफ होती है इसलिए इस टॉपिक को लेकर के आई हो इससे समझना बहुत जरूरी है तो अंध तक मेरी साथ बने रहेगा ग्रेहों की बात गुरुमा के साथ दूसरों का अच्छा करने पर भी क्यों मिलती है आपको बुराई, बदनावी और धोका आज सबसे पहले बात करेंगे बदनाव क्यों आपको लोग करने की कोशिश करते हैं मकर राशी वाले मेरी जितने भी बच्चे हैं अगर इन्होंने कोई रस्ता पकड़ लिया है तो जब तक मन्जिल मिल नहीं जाएगी तब तक उस रस्ते पर चलते रहेगे मन्जिल पाकर की ही रहेंगे चाहे कितनी पर कठनाई या इनके सामने आजाए जीवन में कितनी में कठिन से कठिन परिस्तिती जब इनके सामने आती है लेकिन इन दूसरों से मदद लेना पसंद नहीं करते हैं शक्ति दिखाने वाले के सामने चटान की तरह अडिक होकर के खड़े हो जाते हैं पर अगर कोई मित्र या सजन व्यक्ति इनके सामने आ जाए तो नत्मस्तक होने में भी इन्हीं शरब नहीं होती हैं उच्छ समाजिक बनों को प्राप्त करते हैं देश प्रेम इनमें कूट-कूट कर भरा होता हैं अपने परिवार से ये बहुत प्रेम करते हैं और उनकी देख भाल करने में कभी भी पीछे नहीं हटते हैं अब आप ही सोचिए इतने सारे अच्छी गुन होने के बाद भी क्योंकि आप किसी से डरते नहीं तबते नहीं तो लोग आपकी शत्रू बच जाते हैं और इसी कारण से लोग आपसे जलिस होते हैं जलते हैं और आपका नाम खराब करने का प्रयास करते हैं मैंने सुना है एक गाउं में सोगर थे गाउं में बिचली आती ही नहीं थी लेकिन किसी को भी उससे कोई आपती नहीं थी कोई दिकत नहीं थी सब लोगों का काम मज़े से चल रहा था समस्या तो तब हुई जब वहाँ एक गाउं वाला शहर गया और शहर से लाल्टेन ले आया लाल्टेन लगाते ही उसका घर जगमदाने लगा अब इन 99 लोगों को बहुत तकलीफ होने लगी आज तक तकलीफ नहीं थी कि अंधेरे में थे लेकिन किसी एक के घर में रोशनी हो गई तो बहुत तकलीफ होने लगी अब उन 99 लोगों के पास किवल दो ओप्षन हैं दो तरीके हैं कि इस समस्याओं से निकल सके सबसे पहला तरीका उनके पास ये है कि वो सारे 99 के 99 लोग जाएं जाकर के शहर से लाल्टेन लाएं और अपने घर में लगाने और दूसरा जो बहुत आसान तरीका है वो है कि एक पथर लें और उस एक आदमी की लाल्टेन पे मारें और जै श्री कृष्णा समस्या का पूरा समाधार पर एक बात हमीशा याद रखना मेरे बच्चों अगर लोग आपसे जलते हैं आपकी निन्दा करते हैं आपको देख करके उनको अच्छा नहीं लगता है तो समझ जाओ कि आप में कुछ खास बात है कुछ तो ऐसा है जो वो पान ही पा रहे हैं इसलिए आपसे चल रहे हैं आप तरक्की की रास्ते पे हैं आगे जरूर पढ़ेंगे और बुराई करने पाले निन्दा करने वाले जनन करने वाले चुबली करने वाले भी तीन तरह के लोग होते हैं सबसे पहले इक तरह कि जो लोग होते हैं वो होते हैं जो आपके पीट पीछे आपके पुराई करते हैं यह आपने किसी व्यक्ति से सुना कि यह आपके बारे में ऐसा कहता है या ऐसा सूचता है दूसरे प्रकार के लोगों होते हैं जो लोगों के मत के हिसाब से अपना मत बदल देते हैं यानि कि अगर चार लोग खड़े हैं उस चार में से तीन आपके फेवर में हैं तो वो भी आपके फेवर में हो जाएंगे आपको अच्छा कहेंगे और अगर तीन खराब आपके बारे में बोलेंगे तो वो भी आपके बारे में खराब बोलने लगेंगे तो इनका विशेशकर अपना कोई मत नहीं होता है ये लोगों की मत के हिसाब से अपना मत बनलते रहते हैं और तीसरे प्रकार के लोग होते हैं, जो मुँपर निंदा करते हैं, बदनामी करते हैं, बुराई बोलते हैं ये लोग बहुत कड़वे लगते हैं, मैं समझती हूँ, अगर ऐसा कोई व्यक्ति आपके आसपास होगा तो मन करता उसकी शकल ही ना देखू, अभी दूर से आ रहा हो तो मन करता हैं कहीं कटलो लेकिन ये जो लोग होते हैं, ये आपके सच्चे हीतैशी होते हैं उस विचारे को तो पता भी नहीं है कि आपका भला कर रहा है लेकिन वो आपकी बदनामी बुराई की जगे सच में आपका भला कर रहा होता है। कभी दाश्ची ने कहा है ना निंदक नीरे राखिये आंगन कुटी छबाए बिन साब उन पानी बिना निर्मन करे सुहाई। अरे जो व्यक्ति मोपर आपकी निंदा करना है तो आपकी कमी बता रहा है और यदि उस कमी को आपने ठीक कर लिया ना तो आपको कोई रोक ही नहीं सकता इसलिए अगली बार कोई भी बदनाम करे बुराई करे तो मन में इन बातों को याद जरूर कर देना आपके मन में इतनी प्रसंता इतनी खुशी होगी कि उसका ठीकाना नहीं और आपकी मंजिर तक पहुचने से आपको कोई भी नहीं रोक वाएगा कहते हैं ना हाथी चलता है तो कुट्टे तो भूगते ही हैं क्योंकि वो हाथी नहीं बन सकते जैशन देव आप सभी के समस्यां का निवारिन करने के लिए अपनी दस वर्षों की साधना तपस्या और अनुसंधान के बात मैं करू मत्मनी लाइन हूँ आप सब के कश्टों को दूर करने के लिए मंत्र सित सत्मनुकामना सित्धी लॉकेट नौरतों आप इस लॉकेट को अपने गले में धारिन करने से आपको समस्त नौकरे शुब फलप्रदान करने लगते हैं और नीचे लगी यह जुद्धी पे करकपोड़ी है जब यह आपके शरील उसपर्ष करती है तो रिगवेट की उष्री सुद्ध की चुरिचाएएं और लक्षमे मंत्रों से अभी मंत्रित होने के कारण यह आपके जीवन की सभी धन सम्द्धी समस्यां कुदूर करती है कर्सों से मुक्तित लाती है और आपके जीवन में सुक शांती समृती लेकर गयाती है बाचार में मिलने बाले अंदे रत्नों की अंगूठिया और लोकेट किसे इस दिद पुष्ट वारा तीन दिन तक मंत्र सिद्ध प्राणपति शुद और जागरत नहीं होते हैं इसे काथ इस कल्यूग में बहुत से ऐसे कम लोग है जिने सच में रत्नों का प्रभाब महसूस होता है हमारे द्वारा मंत्र सिद्ध रत्नों से आप 133 देशों की लोगों की जीवन में सुक शांती और समृती भर रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल गुरू रचनी शिशी जी जिसपे आप 19 लाग से जादा सब्सक्राइबर्स हैं वहाँ पर जाकर करके आपको ऐसे चमतकारी गुरूप से लग प्राप्त की हुए हजब्रों लोगों का वीडियो देख सकते हैं मेरे द्वारा मंत्रे से तसर्वानुकामना सिथी लॉकिट को प्राप्त करनी के लिए हमारे शनीपीच मंदिन नई दिली में ही कॉल करें या हमें वाट्चाप करें जै शन्ती के लोगों का अच्छा करने पर भी आपको बद्ले में केवल बुराई ही मिलती है जब भी आप किसी का अच्छा कर रहे है तो इस बात का ध्यान रखें कि मदद का हाथ और दान केवल सुपात्र को ही दिया जाता है अगर कुपात्र को आप मदद का हाथ देते हैं उसकी मदद करते हैं या उसको दान देते हैं वो उसी प्रकार से है जैसे कोईले की ख़दान में आप जा रहे हैं आपने कुछ जुआ नहीं है लेकिन फिर भी वहाँ जाके आपके कपड़े गंदे हुई जाएंगे कालक उस पे लगई ही जाएगा तो हमीशा ध्यान रखे कि जब भी किसी की मदद कर रहे हैं तो सोच लेजे क्या ही मदद की योगते हैं क्या ये सुपात्र हैं क्या ऐसा तो नहीं मैं इसकी मदद करूँगा और ये उससे कोई गलत काम करें तो हमीशा ही सुपात्र को ही अपनी मदद दे दूसरा आपने आपसे जब भी किसी की मदद कर रही है तो ये पूछे कि ये मदद आप क्यों कर रहे हैं क्या इसलिए कर रहे हैं ताकि आने वाले समय में ये व्यक्ति आपकी वापस मदद करे क्या आपके मन में ये है कि आज मैं इसके काम आउंगा तो कल ये भी मेरे काम आएगा अगर आप इस भावना से किसी की मदद कर रहे हैं तो ये तो भईया सोदा हुआ इन्वेस्टमेंट हुआ निवेश होगे आपका कि आज मैं कुछ अच्छा करूँगा तो कल इसका रिटर मुझे अच्छा आएगा तो ये तो मदद नहीं है मदद क्या है किसी की मदद करना सच में है नेखी कर और दर्या में डाल दान की विश्य में कहते हैं कि जब दान करो तो एक हाथ से ऐसे दान करो कि दूसरे हाथ वो पता न चले तो अगर मदद भी आपकी जीवन में आप इसी प्रकार से कर रहे हैं तो ऐसी मदद का जो अच्छा फल है वो आपको कभी भी नहीं मिलेगा उसका जो फल है आपको बुराई ही मिलेगी लेकिन अगर आप निस्वात भाव से किसी की मदद करते हैं सुपात्र की मदद करते हैं तो ऐसे में आप देखेंगे आपका नाम, सम्मान, यश, कीर्ती, दैभाव सब कुछ अपने आपी पढ़ने लगा है आपको कुछ करने की आवशक्ता नहीं लोग आपके गुड़ गाते नहीं धक रहे हैं मैंने सुना है एक दिन एक स्वामी जी थे वो स्वामी जी किसी ऐसे प्रदेश में गए वो साउथ इंडियन थे और गए वो ऐसे नौर्थ इंडिया की जगे पे जहां पर किसी को भी उनकी भाषा नहीं आती थी और उनकी भी भाषा किसी को समझ में नहीं आती थी तो वो केवल एक ही बात बोलते थे परवाईल ले यानि कि मुझे किसी चीज की कोई परवा नहीं है परवाईल ले तो जब भी दान मागने जाते तो कहते परवायले किसी कोई पास आता उसको आशिरवाद देते तो कहते परवायले लोगों को दिरे दिरे लगा कि शाज स्वामी जी ने इसी एक शब्द पे सिथी प्राप्त की होगी तो इसलिए इस कारण को ये ऐसे कहते हैं जब नई गाउ में आए धीरे धीरे लोगों ने उनको जाना और जाना की किवल स्वामी जी एक ही शब्द कहते हैं इसके अलावा कुछ कहते ही नहीं है चाहे कोई भी घटना हो जाए उनके मुख से एक ही चीज निकलती है परवाइल यह सुनकर के बहुत से गाउं से लोग उनको देखने आने लगे उनका आशिरवाद प्राप्त करने आने लगे कि यह जरूर कोई योगी जन है कोई सित पुर्ष है एक दिन स्वामी जी के पास एक कन्या रही और वो कन्या काफी मजबूर और परिशान लग रही थी पिता जी उनके उसको ले करके आये थे तो पिता जी ने कहा माराज इसको आशिरवाद दीजिए कि इसका मैं विभा करने जा रहा हूँ इसका विभा जो रहे को संपन हो जाए स्वामी जी ने जब उस कन्या की ओर देखा तो देखा कि वो प्रसंड नहीं है पुई रिष्टा नहीं करना चाहती और गहरे से जब उन्होंने उसका अवलोकन किया देखा उसका न्या को उसके बारे में अपने अंतर द्रिष्टी से जाना तो वो किसी और से प्रेम करती थी कुछ समय बाद वो फिर से अकेले अपने प्रेमी के साथ महराज के पास स्वामी जी के पास आई और आकर के कहने लगी कि महराज मुझे आपकी मदद की आवशक्ता है मैं विविभा नहीं करना चाहती तो आप कृपिया ऐसा कहिए मेरे पिता जी से कि ये जो लड़का है ये मेरे लिए अच्छा नहीं है स्वामी जी मदद करने को मान गए उन्होंने कहा परवाइल ले अब जैसे ही वो पिता जी को लेकर के कण्या आई स्वामी जी ने सब हाल बताया कि भाईया ये लड़का अच्छा नहीं लग रहा है ये शादी मत करो परवाइल ले कन्या का विभा तूट गया वो अपने प्रेमी के साथ प्रेम प्रसंग को और आगे बढ़ाने लग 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 अब उसके घरवाले बहुत गुस्से में बार बार कन्या से पूछ रहे थे कि ये किसका बच्चा है अब वो कन्या अपने प्रेमी का नाम नहीं ले सकती थी क्योंकि वो दूसरी जाती का था यदि वो कह देती तो वो उसको मार ही डालते तो अपने प्रेमी की रक्षा करने के लिए उसको बचाने के लिए उस कन्या ने कहा कि ये बच्चा परवाइल ले स्वामी का है अब जो लोग जैजैकार करते थे परवाईले स्वामी की वो उनके घर पे लाटिया लेकर के उनके खुटिया पे लाटिया लेकर के बहुचे उनको खूप पेटा स्वामी जी एक ही बात कहते रहे परवाईले पंचायत ने फैसला सुनाया कि क्योंकि ये जो खन्या है ये स्वामी जी के साथ ही गर्ववती हुई है तो उनको खुटिया के बाहर इन दोनों को रहना चाहिए और इनको गाउ से हमें निश्काशित कर देना चाहिए अब वो जो कन्या थी और वो जो स्वामी जी थे वो कुटिया में रहने लगे कन्या को अपनी भूल का एहसास था उसने स्वामी जी से शामा मांगी और स्वामी जी को तो एक ही बात थी परवाईले स्वामी जी के साथ रहते रहते उस कन्या का हृते परिवर्दन हुआ वो सुपात्र बनी उसके मन का मेल हटा और उसने हिम्मत पूरवक अपने प्रेमी से बात की प्रेमी में भी हिम्मत आई और दोनों ने जाकर के पंचायत के सामने अपना रिश्ता को बूल किया और परवाईले स्वामी के आशिरवाद से और सभी गाउवालों के उनके माता पिता की मर्जी से उनका विभाव संपन हुआ लोगों ने कहा कि स्वामी जी हमने आपका कितना अपमान किया हमें आप शमा कर दे स्वामी जी के पास किवल एक ही शब्द था जब उनका अपमान हो रहा था तब ही जब लोग उनके पुराई कर रहे थे तब ही और आज जब लोग फिर से उनकी प्रशंसा के पुन बाद रहे थे फिर से उनकी तपस जर्या का गुर्गान कर रहे थे उनके पास एक ही शब्द था परवाई ले तो इसलिए अगर आपको किसी के अच्छाई करनी है तो हमीशा सुपात्रकी करो और हमीशा मन में अच्छाई करते समय ये इच्छा करो परवाई ले मुझे कोई परवा नहीं है, कोई इच्छा नहीं है मैंने तो नेकी की और करके हम भूल गए आप सुएम ही देखोगे कि कुछ समय बाद हो सकता उस व्यक्ती से आपको कुछ हेल्प नहीं मिली हो सकता उस व्यक्ती ने आपकी कोई भी मदद नहीं करी लेकिन कुछ समय बाद आप सुएम ही देखेंगे कि जब जब आप संकट में थे चाहे उस व्यक्ती ने आपकी सहयता नहीं की परण तो कोई न कोई भगवान का प्यारा मनुफ शरूप लें करके आपके पास आया और उसने आपकी सहयता कर दे आपको आपके अच्छाई का पून फल तभी मिलेगा जब आप अच्छाई के फल की इच्छा समाप्त करतेगी तो जिन्मी लोगों के साथ ये समस्या है कि दूसरों का अच्छा करने पर किवल और किवल बुराई हाथ आती है तो आपको बहुत अच्छा मंत्र सिखाया है मैंने परवाई ले जब भी किसी की मदद करो मन में बोलने ना परवाई ले और वो अच्छाई जो है वो पून रूप से फलित होगी पूरी तरीके से आपके अच्छाई फलित हो उसके लिए आपको फल की इच्छा करनी बंद करनी होगी आगे बढ़ने से पहले किसी भग से आपको मिलाना चाहूंगे उनकी बाद सुनते हैं, वो क्या कहना चाहते हैं उसके बाद मैं आपको दूसरी बाद, दूसरा पोइंट बताऊंगी कि क्यों लोग आपको धूंका देते हैं कि कि आपको कीती तो आपको मोगाल प्रहण पीजा देती मैं तक में चाया हूंट थी अब दूसरी बार बताती है कि क्यों मेरे बच्चों को लोग थोका दीते हैं क्यों आप ही सब की दोकी के शिकार बन जाते हैं देखिए जब ही आपको किसी से धोका मिलता है अगहात मिलता है कोई आपको धगता है नूटता है जूट बोलता है और या आपसे काम निकालने की कोशिश करता है आपको धोका दे करके ऐसे में व्यक्ति बहुत जादा टूचाता है लेकिन इसका कारण अगर हम जोतिश में देखे तो अकसर देखा गया है अगर आपका लगनेश कमजोर है यानि आपका जो लगन का जो लगन चार होता है लगन कुंडली होता है उसके अंदर जो पहले खाने के अंदर जो नमबर लिखा है उसका जो स्वामी है यानि कि आपके लगन का जो स्वामी है वो जो घ्रह है अगर आपकी जर्म कुंडली में कमसूर है या सूरे चंदर आपक अगर हम वैसे ही अध्यात्मिक रूप से दोके को देखे तो देखो इसके दो ही कारण होते हैं अगर किसी ने आज आपको दोका दिया है तो इस बात को मन में हमेशा याद रखो कि वो अपने करम को खराब कर रहा है अगर उसने आज आपको धोका दिया है तो आने वाले समय में उसको धोके का फल अवश्य मिलेगा ये बात कोई टाल ही नहीं सकता जिस प्रकाल से रोज सुभे सुरे को उगना ही है और शाम को अस्त ही होना है उसी प्रकाल से कर्मों का जो फल है वो मिलके ही रहता है तो हमीशा मन में अगर किसी ने धोका दिया है तो उसको शमा कर दो शमा कर दो बेचारा है वो उसे मालूम ही नहीं उसने क्या किया है अपने लिए गठा स्वैम खोदा है जिसमें वो जाकर के गिर जाएगा और कोई उसे निकालने वाला भी नहीं होगा तो मन में से उसको शमा कर दो, कोई वेमनस्य की भावना, कोई बुरी भावना मत पालो, पालने से आपकी करम खराब होंगे, तो उसको माफ कर दो और सोचो कि है प्रहु, उसके करमों का करम जो है, जो फल है वो उसी को प्राप्त होगा, और उसी को प्राप्त हो, दूसरा हमें पिछले जन्मों के जो कर्म है वो याद ने क्योंकि याद होते ना तो फिर से अपने जिन्दकी को प्रारंब करना आपके लिए बहुत खुश्किल हो जाता है हमें हर थोड़े समय बाद सोच लो 70-90 साल बाद बार बार मौका देते हैं अपनी जीवन को री राइट करने का यह मालो आपने क्वेस्टन पेपर में गलत गलत आंसर लिख दिये थे तो अब क्या करें तो फेल होना था तो उस फेल को छोड़ करके दुबारा से एक नया शरीर नई योली मिलती है दुबारा से पेपर लिखने का मौका मिलता है तो यह बादवान ने बहुत अच्छी विवस्था की है मैंने सुना है एक गाउ में दो लोग रहते थे उन्होंने आपस में एक साथ पार्टनर्शिप का बिजनिस शुरू किया ऐसा करने पर उनकी तरक्की बुई हुई उनको संपत्ती भी बनी लेकिन जैसे जैसे साल बीत रहे थे उनमें से एक पार्टनर की नियत खराब उसने सोचा कि सारा काम तो मैं करता हूँ दुकान पे मैं बैठता हूँ इसने तो पैसा लगाया और वो हर महीने आके इतने सारे पैसे ले जाता है ऐसा बुरी-बुरी भावना उसके मन में आई जबकि वो सब सच नहीं था और ये सोच करके उसने अपने पार्टनर को दोक समपत्ती हो गई क्योंकि दूसरे को लूट करके भी तो समपत्ती उसने इखटी की थी अब मन में जिसने धोका दिया था वो बहुत खुश हूँ था देखो आज मैं कहां से कहां पहुंच गया और ये देखो बिचारा अब दुबारा से अपने काम को शुरू कर रहा है दे देरे देरे करके दोनों के काम अच्छे होने लगे और अपने जीवन को अच्छे प्रकार से देखके वो उन दोनों की शरीर को छोड दिया दुबारा दोनों का पुनर जनम हुआ जिस व्यक्ती ने धोका दिया था वो एक बहुत अमीर सेट बना अगुन उसके पास पैसा पिछले जनम में भी तो उसने बहुत सारा पैसा एक खटा किया था लोगों को धूका दे दे के तो वो फिर से अमीर बना अमीर बनने के बाद उसके घर में कुछ सालों बाद एक पुत्र संतान हो जन्म के साथ ही वो संतान बहुत पीमार रहती थे अपने बच्चे को ठीक कराने के लिए उसने ना जाने कौन-कौन सा दर्ब देखा और हर जतिय वो अपने बच्चे का इलाज कराने के लिए खोग पैसा लुटा था हालत ऐसी हो गई कि उसका घर, वैपार, उसके जमीन, जाइजाद सब बिखने लगी लेकिन उसका बच्चा ठीक होने का नाम ही नहीं ले रहा था और एक दिन ऐसा आया कि जब उसके बच्चे ने प्रान ग्याती है, वो खुब रोने लगा कि मैंने सब कुछ किया, मैंने इतना पैसा खर्चा किया, फिर भी अपने बच्चे को बचा ना सका ऐसा कौन ऐसा पाप मैंने कर लिया, इस जणम में जिसके कारण मेरे साथ ऐसा हो गया वो एक सादू सर्यासी के पास गया, क्योंकि बहुत डिप्रेशन में लहने लगा था, परिशान रहने लगा था सब कुछ तो उसने खो दिया था एक सादू एक फकीर बाबा के पास गया, उने से जाकर के उसने प्रश्न किया कि मैंने इस जणम में कोई पाप नहीं किया, अच्छा काम किया, सब कुछ अच्छा किया अपने बच्चे को इतने पैसे होने के बाद भी बचा न सका, ये महराज आप ही बताओ मेरा क्या कुसूर है उन सादू बाबा ने उसकी लकीरें देखी और देख करके उसको बताया कि देख, पिछले जनम में तू और तेरा एक पार्टनल हुआ करता था तुम दोनों ही खुब सेट थे, दोनोंने साथ मिलके खुब पैसा कमाया, लेकिन फिर तेरी नियत में खोट हो गया तुने उसे दोका दिया, और दोका लेने के बाद अब वो इस जनम में तुझसे वही पैसा वसूल करने आया था वो तक तक ही तेरे पास रहा, जब तक तेरे पास वो सब पैसा था उसने सारा खर्चा तुझसे कराया और अब ये सब लेकर के वो चला गया क्योंकि व्यक्ति को अपने अच्छे और बुरे कर्मों का दोनों का हिसाब किताब देना ही पड़ता है तो अगर किसी ने दोका दिया है तो हमेशा समझ लो उसके गरम उसके साथ जाएंगे कभी पीछा छोड़ ही नहीं सकते और अगर आपके मन को फिर भी तसल्ली ना हो तो एक बार आकर के हम से बिल लेना हम देखेंगे कि क्या आपकी किस्मत में ऐसी कोई समस्या तो नहीं कहीं आपके लगनेश इतने कमजोर तो नहीं या कुली में सूर्य चंदर इतने कमजोर तो नहीं जिसके कारण आप लोगों के दोके के शिकार बढ़ रही आज की सत्सन को यही विश्राम करते हैं एक ही मातंत में कहना चाहूंगी मनुष्य धर्म परमो धर्म किसी की आप इच्छा मत करोगी आपको कुछ अच्छा काम करने पर दे चाहे आपको बद्नामी करे पुराई करे लेकिन अपना अच्छा कर्म करते रहो वो ही सबसे बड़ा धर्म है एक मनुष्य होके किसी मनुष्य की सहायता करना हमारा सबसे बड़ा धर्म है तो यह करते रहो भगवान एक दिन आपसे प्रसन अवश्य होंगे आपके कश्टो का दिवार अवश्य करें आपको आशिरवार देते हुए आज की सत्संग कोई ही समाप्त करते हैं जै शरीती हमारे द्वारा बनाई गही और वीडियोस को यहाँ पर क्लिक करके